Welcome back friends to the GS platform YouTube channel. दोस्तों आज है थर्ड October 2020 और आज की Currentaffairs में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और PDF के लिए टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, एक करोड़ से अधिक कोरोना टेस्ट करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो इसका आंसर है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी सही होगा। उत्तर प्रदेश ने कोरोना वायरस की स्क्रीनिंग के लिए एक करोड़ से अधिक परीक्षण करने वाला देश का पहला राज्य बनकर कोविड नमूनों के परीक्षण में एक मुकाम हासिल किया है। सरकार ने पिछले 45 दिन में प्रतिदिन एक दशमलव पाँच लाख परीक्षण किए हैं। राज्य चिकित्सा शिक्षा विभाग द्वारा जारी आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार 30 सितंबर 2020 तक राज्य में किए गए परीक्षणों की कुल संख्या एक करोड़ अट्ठानवे हज़ार छः सौ छियानवे थी। ठीक है, तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के अनुसार महिलाओं के खिलाफ अपराधों में पहले स्थान पर कौन सा शहर है? तो इसका आंसर है नई दिल्ली, ऑप्शन ए सही होगा। तो उत्तर प्रदेश में हाल ही में जो आ, मामले हुए हैं इनमें कोई भी ऐसा शहर हुआ नहीं है जो कि प्रथम स्थान या द्वितीय स्थान पर हो। लेकिन मेट्रो सिटीज़ की बात करें तो इसमें नई दिल्ली पहले स्थान पर है, मुंबई दूसरे स्थान पर है। ठीक है, तो राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो एनसीआरबी द्वारा जारी किए गए नवीनतम आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2019 के दौरान दिल्ली में 12,590 मामलों के बाद मुंबई 6,519 मामलों के साथ दूसरे स्थान पर है। तो दिल्ली और मुंबई पहले और दूसरे स्थान पर हैं, जबकि देश का सबसे बड़ा उत्तर प्रदेश जो राज्य है उसमें इस तरह का कोई भी शहर शामिल नहीं है। हालांकि महाराष्ट्र में अपराधों में एक दशमलव पाँच फीसदी की गिरावट आई है। वर्ष 2018 में तीन दशमलव चार छः लाख की तुलना में 2019 में तीन दशमलव चार एक लाख मामले ओवरऑल इंडिया में दर्ज किए गए हैं। ठीक है, और 575 की संख्या के साथ महिलाओं की विनम्रता के अपमान के मामले में मुंबई को भी प्रथम स्थान मिला है। ठीक है, विनम्रता की जो विनम्रता का जो अपना अपमान हो सकता है, यानी कि जो रिस्पेक्ट हो सकता है महिलाओं का, उस मामले में मुंबई को प्रथम स्थान मिला है। लेकिन ओवरऑल अगर बात की जाएगी कि महिलाओं के खिलाफ जो आपराधिक मामले हुए उसमें दिल्ली को प्रथम स्थान मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, हाल ही में one nation one ration card में कौन सा राज्य शामिल किया गया है? तो यहाँ पर जो ऑप्शन है आंसर हो जाएगा तमिलनाडु, ऑप्शन डी सही होगा। तो one nation one ration card योजना को लागू करने वाले राज्यों में तमिलनाडु हाल ही में शामिल हुआ है। मुख्यमंत्री ए के पलानीस्वामी ने योजना के उद्घाटन के रूप में चेन्नई में तीन कार्ड धारकों को राशन लेख वितरित किए हैं। एक October 2020 से चेन्नई सहित राज्य के बत्तीस जिलों में one nation one ration card योजना शुरू कर दी गई है। राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में जल जीवन मिशन का सौ दिवसीय अभियान कब शुरू हुआ है? तो इसका आंसर होगा दो अक्टूबर, ऑप्शन बी सही होगा। तो जल जीवन मिशन के तहत गांधी जी के अवसर पर सौ दिवसीय अभियान शुरू किया गया है। ये स्कूलों और आंगनवाड़ी केंद्रों में पाइप्ड पेय जलापूर्ति प्रदान करेगा। जल जीवन मिशन के कार्यान्वयन और 29 सितंबर 2020 को मिशन के लोगों के अनावरण के लिए ग्राम पंचायतों और पानी समितियों के लिए मार्गदर्शिका जारी करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इस अभियान की घोषणा की गई। राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, जनजातीय उत्पादों की सबसे बड़े बाजार का हाल ही में उद्घाटन किसने किया है? तो इसका आंसर होगा अर्जुन मुंडा, ऑप्शन ए सही होगा। तो जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा ने 2 अक्टूबर 2020 को भारत के सबसे बड़े हस्तशिल्प और जैविक उत्पादों की बाजार tribes India e market place का शुभारंभ किया है। इससे देश भर में आदिवासी उद्यमों के उत्पादों और हस्तशिल्प का प्रदर्शन किया जाएगा। उन्होंने कई अन्य जगहों पर ही हरी झंडी दिखाई है, और जिससे कि ट्राइब्स इंडिया के एक सौ तेईसवें और ऋषिकेश और कोलकाता में एक सौ चौबीसवें आउटलेट का उद्घाटन शामिल है। ठीक है, तो आप ध्यान रखेंगे कि अर्जुन मुंडा ने इस तरह के बड़े बाजार का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में वैभव सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया है? तो इसका आंसर होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ऑप्शन बी सही होगा। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2 अक्टूबर 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से वैश्विक भारतीय विज्ञान वैभव शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया है। वैभव शिखर सम्मेलन विदेशी और निव, नि, अ, निवासी भारतीय शोधकर्ताओं, यानी कि विदेशी शोधकर्ता हों चाहे वो भारतीय शोधकर्ता हों, उनकी शिक्षाविदों का एक वैश्विक आभासी शिखर सम्मेलन है। ठीक है, तो आप ध्यान रखेंगे कि जो भी शोधकर्ता हैं उनका एक सम्मेलन है वैभव, उसका उद्घाटन प्रधानमंत्री जी ने किया है। शिखर सम्मेलन का उद्देश्य विश्व भर के शैक्षणिक संस्थानों और रिसर्च एंड डेवलपमेंट संगठनों में भारतीय मूल के दिग्गजों को एक मंच पर लाना है। राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया गया? तो इसका आंसर होगा दो अक्टूबर, ऑप्शन डी सही होगा। तो दो अक्टूबर को अर्थात महात्मा गांधी की जी की जयंती पर संयुक्त राष्ट्र हर वर्ष अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में चिन्हित करता है और महात्मा गांधी ने विश्व को अहिंसा का एक तत्वाधान दिया था और उन्हीं की जन्म दिवस के रूप में ये दिवस मनाया जाता है। पंद्रह जून 2007 को एक प्रस्ताव में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने महात्मा गांधी जी की जयंती को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाने का काम शुरू किया था। तो आप ध्यान रखेंगे ये वर्ष 2007 से शुरू हुआ है। अब बात करते हैं इसी प्रकार के एक और क्वेश्चन की। तो हाल ही में गांधी जी और शास्त्री जी का जन्म दिवस कब मनाया गया? तो इसका आंसर होगा दो अक्टूबर, ऑप्शन सी सही होगा। तो राष्ट्र ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को 2 अक्टूबर 2020 को उनकी एक सौ इक्यावनवीं वन फाइव वन एक सौ इक्यावनवीं जयंती पर श्रद्धांजलि दी है। महात्मा गांधी की जयंती को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है और देश ने पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री को भी उनकी 116वीं जयंती पर श्रद्धांजलि अर्पित की है। दोनों नेताओं ने असाधारण समर्पण के साथ देश की सेवा की है। राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में बापू संग्रहालय का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो यहाँ पर जो ऑप्शन है आंसर होगा आंध्र प्रदेश, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने 1 अक्टूबर 2020 को विजयवाड़ा में पुनर्निर्मित बापू संग्रहालय का उद्घाटन किया है। इसे 8 करोड़ रुपए की लागत से पुनर्निर्मित किया गया है और इसमें 7 गैलरी शामिल की गई हैं। दो मंजिला संग्रहालय में 1500 से अधिक ऐतिहासिक आकर्षण प्रस्तुत किए गए हैं और उन्होंने संग्रहालय में भारतीय ध्वज के डिजाइनर पिंगली वेंकैया की एक मूर्ति का भी अनावरण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, हाल ही में देवयानी उत्तम खोबरागड़े को किस देश का राजदूत बनाया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा कंबोडिया, ऑप्शन ए सही होगा। तो विदेश मंत्री ने कहा है कि देवयानी उत्तम खोबरागड़े को कंबोडिया में भारतीय अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है और खोबरागड़े 1999 बैच के भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी हैं और वर्तमान में मंत्रालय में संयुक्त सचिव हैं। उम्मीद की जा रही है कि वे विदेश मंत्रालय के अनुसार ही शीघ्र भार ग्रहण करेंगे। ठीक है, तो आपका टेंथ क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। आगे देखते हैं कल की quiz का आंसर। कल आपसे पूछा गया है कि भारत की पहली तटरक्षक अकादमी किस शहर में स्थापित की जाएगी? तो इसका आंसर हो जाएगा मंगलुरु। दूसरा क्वेश्चन जीएस से रिलेटेड था, सतलज से काली नदी तक के हिमालय को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा कुमाऊं हिमालय। आज का क्वेश्चन जीएस से रिलेटेड है, संयुक्त राष्ट्र महासभा के किस क्रम को आ, आ, हाल ही में प्रधानमंत्री जी ने संबोधित किया है? तो कौन सा सत्र है? यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं आपके सामने, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और जीएस का क्वेश्चन है, टोडा जनजाति कहाँ निवास करती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसका आंसर भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।